आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम Manoj Pandey और आप देख रहे हैं EvHindi. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने जा रहे हैं hop oxo की electric Bike जो हाल ही में 5 सितंबर को लॉन्च हुई है और साथ में उसके होगी Revolt RV 400 जो कई सालों से मार्केट में चल रही है। देखिए, जब से hop oxo की electric Bike लॉन्च हुई है तभी से उसे कंपेयर किया जा रहा है रिवॉल्ट की RV 400 से। शायद इसलिए क्योंकि इन दोनों ही बाइक्स में NMC chemistry की लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल किया जाता है, जहां दूसरी तरफ बाकी electric Bike की मैन्युफैक्चरर्स कंपनीज LFP chemistry की तरफ बढ़ चुकी हैं। तो ऐसे ही और क्या सिमिलैरिटीज़ हैं इन दोनों बाइक्स के बीच में और क्या ये डिफरेंसेस है, वो सभी आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले कंपेयर करते हैं इन दोनों ही electric बाइक्स की रेंज को। देखिए, रिवॉल्ट में यहाँ पर आपको एक ही मॉडल मिलता है RV 400, वहीं हॉप में आपको दो मॉडल मिलते हैं, hop oxo और hop oxo X. Revolt RV 400 में दोस्तों आपको कंपनी क्लेम करती है 150 किलोमीटर की रेंज और लगभग इसमें रियल रेंज जो है 135 140 किलोमीटर की रियल रेंज मिल जाती है। इसी के साथ hop oxo में कंपनी क्लेम करती है रियल रेंज 150 किलोमीटर की। तो रियल रेंज के मामले में hop oxo कई आगे नज़र आता है Revolt RV 400 से, क्योंकि Revolt RV 400 की क्लेम्ड रेंज ही 150 किलोमीटर है, जहां दूसरी तरफ hop oxo के दोनों वेरिएंट्स की रियल रेंज ही 150 किलोमीटर है। इसी के साथ अगर मैं बात करूं दोस्तों इनकी बैटरीज की, तो देखिए सबसे पहली सिमिलैरिटी तो ये है कि दोनों ही बाइक्स में NMC chemistry में लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल किया जा रहा है, जहां Revolt RV 400 में दोस्तों 3.24 किलोवाट आवर की बैटरी का इस्तेमाल किया जा रहा है जो कि रिमूवेबल है। इसी के ठीक दूसरी तरफ hop oxo के दोनों ही वेरिएंट्स में दोस्तों 3.75 किलोवाट आवर के लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जा रहा है जो कि फिक्स्ड है। तो यहाँ पर बैटरी के किलोवाट को देखेंगे तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा hop oxo में मिलेगा, लेकिन रिवॉल्ट की जो बैटरी है वो रिमूवेबल है, तो इन फ्यूचर ये स्वैपिंग जो फैसिलिटी है उसको भी सपोर्ट करेगी। इसके बाद अगर मैं चार्जिंग टाइम की बात करूं दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर आप Revolt RV 400 की बाइक को 5 एम्पियर के चार्जर की मदद से 0 टू 100% चार्ज कर सकते हैं 4 घंटे के अंदर। वहीं इसको 0 टू 70% आप चार्ज कर सकते हैं 3 घंटे के अंदर। इसी के ठीक दूसरी तरफ hop oxo को आप 0 टू 100% चार्ज कर सकते हैं 5 घंटे के अंदर और 0 टू 80% चार्ज कर सकते हैं आप 4 घंटे के अंदर 850 वॉट की चार्जर की मदद से। तो ये पूरी बात हुई दोस्तों इनकी बैटरीज, चार्जिंग टाइम और रेंज को लेकर। अब बात करते हैं इसकी Top speed को। तो देखिए दोस्तों, Revolt RV 400 में आपको 85 किलोमीटर पर आवर की Top speed मिलती है, जहां hop oxo X में आपको 90 किलोमीटर पर आवर की Top speed मिलती है और hop oxo X में आपको दोस्तों 95 किलोमीटर पर आवर की Top speed मिलती है। तो Top speed में भी hop oxo आपको थोड़ा ज़्यादा नज़र आएगा Revolt RV 400 से।
अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों ही इलेक्ट्रिक बाइक्स की मोटर के बारे में। देखिए यहाँ पर Revolt RV 400 में मिड ड्राइव मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी नॉमिनल पावर है 3 किलोवाट और पीक पावर है 5 किलोवाट। वहीं hop oxo में दोस्तों BLDC motor का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी नॉमिनल पावर है 3 किलोवाट। दोनों ही वेरिएंट्स में, चाहे आप hop oxo खरीदें या hop oxo X, लेकिन डिफरेंस कहाँ आता है? डिफरेंस आता है इसकी पीक पावर में। Hop oxo की पीक पावर है दोस्तों मोटर की 5.2 किलोवाट, वहीं hop oxo X की पीक पावर है दोस्तों 6.3 किलोवाट। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो अगर हम पीक पावर को कंपेयर करें तो यहाँ पर hop oxo का बेस वेरिएंट भी ज़्यादा नज़र आता है यहाँ पर Revolt RV 400 से। लेकिन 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 Revolt RV 400 में दोस्तों यहाँ पर आपको मोटर का साउंड इफेक्ट देखने को मिलता है, जिसको आप चेंज भी कर सकते हैं रिवॉल्ट के ऐप की मदद से। वहीं दूसरी तरफ जो यहाँ पर hop oxo है, इसमें BLDC motor का इस्तेमाल किया गया है, तो बाइक ऑलरेडी बहुत साइलेंट होती है जब आप इसे चलाएंगे। ऊपर से यहाँ पर आपको इस तरह का कोई साउंड इफेक्ट भी देखने को नहीं मिलता है। वहीं दूसरी तरफ रिवॉल्ट में आपको मिड ड्राइव मोटर मिलती है, बेल्ट ड्रिवन, तो उससे आपको मोटर का साउंड तो एक मिलता ही है, साथ में इस तरह का आपको एक साउंड इफेक्ट भी देखने को मिल जाता है। ठीक ऐसा ही एक और डिफरेंस आपको देखने को ये मिलता है दोस्तों कि आपको hop oxo में हैजार्ड स्विच देखने को मिलता है, जो कि आपको रिवॉल्ट में नहीं मिलता है। हैजार्ड स्विच मतलब जब आपके चारों ही इंडिकेटर्स जलने लग जाते हैं और आन, सामने से आने वाली गाड़ियां या जाने वाली जो गाड़ियां हैं आपके साथ, उन्हें पता लग जाता है कि ये जो गाड़ी है वो अब धीरे होने वाली है या साइड में कहीं खड़ी हुई है। तो ये हैजार्ड स्विच जो है बहुत कम इलेक्ट्रिक बाइक्स में देखने को मिलता है, जो यहाँ पर आपको hop oxo में देखने को मिल जाता है। बात करते हैं दोस्तों अगर इन दोनों ही इलेक्ट्रिक बाइक्स में मौजूदा मोड्स की, तो देखिए यहाँ पर आपको रिवॉल्ट में Eco, Normal और एक Sport मोड देखने को मिल जाता है। साथ ही इस बाइक में आपको कोई भी रिवर्स मोड देखने को नहीं मिलता है। ठीक दूसरी तरफ hop oxo में दोस्तों यहाँ पर आपको Eco, पावर और Sport मोड देखने को मिल जाता है, लेकिन hop oxo X में आपको एक टर्बो मोड एक्स्ट्रा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर hop oxo में चार मोड्स मिलते हैं, hop oxo में तीन मोड्स मिलते हैं, लेकिन आपको इन दोनों ही बाइक्स में रिवर्स मोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जो यहाँ पर आपको Revolt RV 400 में देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों अगर इन दोनों ही बाइक्स के वजन को कंपेयर किया जाए तो यहाँ पर Revolt RV 400 का Kerb Weight है दोस्तों 108 किलोग्राम, जहां दूसरी तरफ hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक्स का Kerb Weight है दोस्तों 140 किलोग्राम। और इसी के साथ अगर लोडिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो यहाँ पर Revolt RV 400 की लोडिंग कैपेसिटी है 150 किलोग्राम, जहाँ पर hop oxo की लोडिंग कैपेसिटी है 250 किलोग्राम। तो यहाँ पर लोडिंग कैपेसिटी ज़्यादा है hop oxo में, लेकिन बाइक ज़्यादा हल्की है Revolt RV 400 की।
बात करते हैं अब इसके एक्सेलरेशन की, तो यहाँ पर एक्सेलरेशन दोनों ही बाइक्स का 0 टू 40 किलोमीटर पर आवर 4 सेकंड के आसपास है। सस्पेंशन की अगर बात की जाए दोस्तों, तो यहाँ पर आपको Revolt RV 400 में रेयर साइड में मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है, जहाँ दूसरी तरफ hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक्स के रेयर साइड में दोस्तों आपको हाइड्रोलिक ड्यूल शॉक सस्पेंशन देखने को मिलता है। फ्रंट साइड में आपको रिवॉल्ट के दोस्तों अपसाइड डाउन फॉर्क सस्पेंशन देखने को मिलता है और hop oxo में दोस्तों आपको up right telescopic fork suspension देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों अगर इन दोनों ही बाइक्स की सीट हाइट की बात की जाए तो Revolt RV 400 की सीट हाइट है दोस्तों 814 mm। वहीं hop oxo की electric Bike की सीट हाइट है दोस्तों 780 mm। तो मतलब रिवॉल्ट की बाइक ज़्यादा ऊंची है as compare to hop oxo की बाइक। तो आप अपनी हाइट के अकॉर्डिंग इन बाइक्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। वैसे जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों, तो अगर आप 5'5 है, 5'6 है, 5'7 है, तब भी आपको ज़्यादा दिक्कत महसूस नहीं होगी रिवॉल्ट चलाने में और साथ ही hop oxo को चलाने में। इसी के साथ अगर मैं बात करूं इन दोनों ही इलेक्ट्रिक बाइक्स के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो Revolt RV 400 का ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों 215 mm और hop oxo की electric Bike का ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों 180 mm। तो सीट हाइट जहां ज़्यादा थी Revolt RV 400 की, तो ग्राउंड क्लियरेंस भी ज़्यादा है Revolt RV 400 का। Hop oxo का सीट हाइट भी थोड़ी कम है, लेकिन ग्राउंड क्लियरेंस भी hop oxo में थोड़ा सा आपको कम मिलता है यहाँ पर Revolt RV 400 से। अगर कलर अवेलेबिलिटी की बात करते हैं दोस्तों, तो Revolt RV 400 में आपको ब्लैक, ग्रे और रेड तीन कलर्स देखने को मिलते हैं, जहां दूसरी तरफ hop oxo में आपको hop oxo में रेड और ब्लू ये दो कलर देखने को मिलते हैं और hop oxo X में आपको ग्रे और ग्रीन ये दो कलर्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी बात प्राइस की, तो Revolt RV 400 का महाराष्ट्र में एक्स शोरूम प्राइस है दोस्तों one lakh thirty three thousand four hundred ninety nine rupees. दूसरी तरफ hop oxo की electric Bike यानी कि hop oxo का जो एक्स शोरूम प्राइस है दोस्तों वो है one lakh twenty five thousand rupees और hop oxo X का एक्स शोरूम प्राइस है दोस्तों वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पर दोस्तों hop oxo थोड़ी सी चीप नज़र आती है आपको Revolt RV 400 से, और यहाँ पर hop oxo X जो है Revolt RV 400 से थोड़ी पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी पड़ जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों इनके प्री बुकिंग अमाउंट की, तो देखिए Revolt RV 400 को आप nine thousand nine hundred ninety nine rupees, nine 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 rupees देकर प्री बुक कर सकते हैं और hop oxo को आप 999 यानी कि वन थाउजेंड रुपीज़ देकर प्री बुक कर सकते हैं। अगर कंपेयर करा जाए इनकी बैटरी वारंटी को दोस्तों, तो यहाँ पर Revolt RV 400 में आपको 6 साल या 1 लाख किलोमीटर तक के लिए वारंटी मिलती है बैटरी के लिए, जहां दूसरी तरफ hop oxo में दोस्तों आपको 4 साल या 50,000 किलोमीटर के लिए बैटरी वारंटी मिल जाती है।
और hop oxo X वेरिएंट में दोस्तों आपको ये बैटरी वारंटी चार साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स के लिए मिल जाती है। लेकिन इसके लिए कंडीशन ये है कि आपकी बाइक किसी बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ नहीं होनी चाहिए, जिसका मतलब कि आपकी बाइक को मंथली 1600 किलोमीटर से कम ही चलाया होना चाहिए। इतना ही नहीं दोस्तों, Revolt RV 400 में आपको डबल स्टैंड नहीं मिलता है, उसमें सिर्फ आपको एक सिंगल स्टैंड देखने को मिलता है। लेकिन hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक्स में आपको डबल स्टैंड और सिंगल स्टैंड दोनों मिलते हैं। और दोस्तों दोनों ही बाइक्स में मैंने ऑब्ज़र्व किया था कि Revolt RV 400 की जो दोस्तों सीट लेंथ है और सीट की जो विड्थ है वो थोड़ी सी कम है as compare to hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक्स। तो अगर आप एक बल्की पर्सन हैं और आपको ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है बैठने के लिए, तो आपके लिए ऐसे में hop oxo ज़्यादा कंफर्टेबल हो सकती है as compare to Revolt RV 400।
Deliveries की बात करूं दोस्तों तो अगर अभी आप Revolt RV 400 को बुक करते हैं तो करीबन 90 दिनों के बाद वो आपको डिलीवर कर दिया जाएगा, लगभग तीन महीने के बाद। और hop oxo की जो डिलीवरीज़ है, जैसा कि आप जानते हैं अभी 5 सितंबर को ही लॉन्च की गई है, तो ये अक्टूबर फर्स्ट से इसकी डिलीवरी स्टार्ट कर दी जाएगी। दोस्तों ये तो पूरा कंपैरिजन था Revolt RV 400 और hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक्स के बीच में, लेकिन इस कंपैरिजन में कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जिन पर मैंने अभी बात नहीं की है। नंबर वन पॉइंट दोस्तों ये है कि hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक में जो हेडलैम्प है वहां पर बल्ब का इस्तेमाल किया गया है, बाकी जो लाइट्स हैं उसमें एलईडी लाइट लगाई गई है। लेकिन Revolt RV 400 में आपको चाहे हेडलैम्प हो या इंडिकेटर, सभी में आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिल जाती है। नंबर टू, देखिए hop oxo में अगर आप खरीदते हैं तो hop oxo X में यानी कि टॉप वेरिएंट में आपको mobile app connectivity, geo fencing और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इस तरह के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और hop oxo में सिर्फ आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, जहां Revolt RV 400 में आपको geo fencing, mobile app connectivity, Bluetooth connectivity ये सब फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। नंबर थ्री, देखिए दोस्तों hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक में आपको कोई भी हल्का सा भी बूट स्पेस देखने को नहीं मिलता है। जो उसका टैंक है पूरी तरह से कवर किया गया है, जहां Revolt RV 400 में जो टैंक है वो ओपन होता है, उसके अंदर बैटरी को रखा गया और उसको बाद में कवर किया गया प्लास्टिक के ढक्कन से, जिसके ऊपर आपको थोड़ा सा बूट स्पेस मिल जाता है आपके ईयरफोन्स या फिर कुछ फाइल्स या कुछ पेपर्स रखने के लिए, जो आपको नहीं मिलता है hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक में। नंबर फोर बात करूं दोस्तों तो देखिए जब मैं रिव्यू कर रहा था hop oxo की इलेक्ट्रिक बाइक में तो मुझे वहां पर सिर्फ एक सारी गार्ड देखने को मिला था, लेकिन उससे कनेक्टेड मुझे कोई लेडीज़ फुटरेस्ट देखने को नहीं मिला था। लेकिन जब मैंने टेस्ट राइड किया था Revolt RV 400 को तो मुझे वहां पर सारी गार्ड और लेडीज़ फुटरेस्ट दोनों देखने को मिले थे। तो हो सकता है शायद hop oxo लेडीज़ फुटरेस्ट जो है अलग से एक्सेसरी में आपको दे। फिफ्थ पॉइंट, देखिए दोस्तों अगर इन दोनों ही बाइक्स के लुक्स की बात करें तो दोनों ही बाइक्स का लुक्स कंप्लीटली अलग है। और मैं लुक्स को अपने कंपैरिजन में इसलिए कभी कंपेयर नहीं करता। देखिए लुक्स जो होते हैं सब्जेक्टिव होते हैं, सबका अपना अपना ओपिनियन होता है। किसी को अगर गुलाब जामुन पसंद है तो किसी को रसगुल्ले पसंद है। आप किसी को ये नहीं कह सकते कि ये अच्छा है या वो अच्छा नहीं है, इसलिए लुक्स को अभी हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं। आपके अपने क्या विचार है, कौन सी इलेक्ट्रिक बाइक के लुक्स आपको ज़्यादा पसंद आए, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जिस बाइक के लुक्स को ज़्यादा कमेंट मिलेंगे तो आप समझ जाइएगा कि उस बाइक का लुक्स ज़्यादा अच्छा है।
तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। ये वीडियो अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तो कृपया नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही EV संबंधित जानकारियाँ मैं आप तक पहुँचाता रहूँ। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।